नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का आज के इस प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत कन्हैया कुमार से। जी हां, कांग्रेस के युवा नेता, जोशीले नेता कन्हैया कुमार की क्या एंट्री गुजरात में होने वाली है? क्या गुजरात में उनकी एंट्री हो सकती है? और गुजरात में अगर उनकी एंट्री होगी तो कितने बड़े बदलाव हम जो है वो देखने को मिलेंगे? दरअसल सीधे साफ तौर पर यह देखा जा रहा है कि कन्हैया कुमार इन दिनों काफ़ी हद तक जनता के मुद्दों पर बात कर रहे हैं, देश के मुद्दों पर बात कर रहे हैं। लगातार देश के मुद्दों पर जिस तरह से वो आज बात कर रहे हैं, लगातार देश के मुद्दों को जिस तरह से उठा रहे हैं, एक बहुत बड़ी बात है। हालांकि अगर बात करें तो गुजरात चुनाव से पहले अगर कन्हैया उतरते हैं तो क्या-क्या फ़ायदे होंगे, ध्यान से सुनिएगा। गुजरात में कन्हैया कुमार उतरेंगे तो जाहिर सी बात है कि 10 से 15 रैलियां तो वो आराम से कर सकते हैं। युवाओं के बीच उनका अच्छा क्रेज़ है। आ, लगातार जनता के मुद्दों को उठाते रहें, जनता के मुद्दों पर बात कर रहे हैं, महंगाई, शिक्षा, स्वास्थ्य जैसे मुद्दों को बात कर रहे हैं। और कांग्रेस अगर कन्हैया कुमार, सचिन पायलट, जिग्नेश मेवानी, इन तीनों युवा नेताओं को कांग्रेस गुजरात में रखकर काम करती है तो और ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। कांग्रेस पार्टी इस वक्त विपक्ष में भूमिका में अच्छी है, कुछ 78 सीटें उनके पास हैं और ऐसे में हम देख रहे हैं कि ये जो सीटें उनके पास हैं ये सीटें 100 से पार हो सकती हैं अगर कांग्रेस थोड़ा सा जोर दे, कांग्रेस जो है राज, अ, गुजरात में, क्योंकि आम आदमी पार्टी बहुत तेज़ी से आगे निकल चुकी है। अरविंद केजरीवाल हो, मनीष सिसोदिया हो या संजय सिंह हो और तमाम जो राघव चड्ढा हो, ये लोग गुजरात में एंट्री कर चुके हैं। रैली, प्रचार प्रसार हो रहा है, कांग्रेस पार्टी की तरफ से भी कुछ दिखाई नहीं दे रहा। तो कांग्रेस को बिना देर लगाए अगर ये अपने तीनों तिकड़ी जो है उतार गुजरात में का, काम करवाना शुरू कर देती है तो शायद कांग्रेस पार्टी गुजरात में कुछ बड़ा कर सकती है। लेकिन हम अपने दर्शकों को कन्हैया कुमार का कुछ वीडियोस दिखाएंगे। ये वीडियो बहुत तेज़ी से वायरल हो रहा है। अब मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि कन्हैया कुमार के जो ज़्यादातर वीडियोज़ है वो ये सीधे तौर पर दिखाते हैं कि कैसे वो बीजेपी नेताओं से सवाल पूछते हैं, बीजेपी प्रवक्ताओं से सवाल पूछते हैं, लेकिन वो बात नहीं कर पाते। क्या कुछ कह रहे कन्हैया कुमार, पहले तो सुनिए।
तो मैं भाजपाइयों को कहना चाहता हूं, रे भाजपा वालों, ये राहुल गांधी हैं, इंदिरा गांधी के परिवार से आते हैं, राजीव गांधी के बेटा हैं, आतंकवादी से नहीं डरे, तुम तो वैसे भी माफी मांगने वाले लोग हो भाई, तुमसे क्या डरेंगे यार। ईडी उडी से डर नहीं लगता है। ईडी से हम अपने नेता को नहीं बता, बचाना चाहते हैं, हम बस इस देश की जनता को बताना चाहते हैं कि ईडी इनके घर पे आया क्यों है। ईडी इनके घर पे इसलिए आया है कि मोदी जी को कोई साधु बता दिया है कि विपक्ष के सारे नेताओं पे एक ही कैप्सूल इस्तेमाल कीजिए।
एक कैप्सूल सबके ऊपर बराबर लागू नहीं होता है, सब धन बाईस पसेरी नहीं होता है। इनको लगता है कि एक बार ईडी भेज देंगे तो कांग्रेस पार्टी डर जाएगी, कांग्रेस के कार्यकर्ता डर जाएंगे और चुप होकर के बैठ जाएंगे कि देखो देखो इसके नेता के ऊपर ईडी आ गया है तो कार्यकर्ता को कौन पूछता है। कांग्रेस पार्टी के अंदर इस बात का जज्बा है कि अगर हम देश को अंग्रेजों से आजाद करा सकते हैं तो इस देश को हम अंग्रेजों के चापलूसों से भी मुक्त कराएंगे। इस बात को याद रखिएगा, इस बात को याद रखिएगा कि आपने देश के साथ जो खिलवाड़ किया है उस खिलवाड़ के खिलाफ हैं हम। उस खिलवाड़ के खिलाफ क्यों हैं हम? कि आपने इस देश को सपना दिखा करके, आपने इस देश के लोगों को उम्मीद जगा करके उनके साथ धोखा किया है। ये हम नहीं बोले थे, श्री श्री 108 श्री माननीय प्रधानमंत्री जी बोले थे कि हर साल 2 करोड़ नौकरी दी जाएगी। क्या मीडिया वाले मोदी जी बोले थे ना कि हम बोले थे? अरे बोलिए ना महाराज, आपको भी बोलना पड़ेगा, याद रखिएगा इस बात को। सबकी बारी आएगी, इस बात को याद रखिएगा। अरे हमारे लिए क्या है, जब तक जेल में चना रहेगा, आना जाना लगा रहेगा, हमको कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बारी सबकी आएगी, इस बात को याद रखिएगा। कहे थे ना मोदी जी कि हर साल 2 करोड़ रोजगार देंगे, बोले थे कि नहीं बोले थे? अरे बोलिए ना, आप कांग्रेस के कार्यकर्ता हैं, भाजपा के थोड़े हैं कि डर जाएंगे। बोलिए, बोले थे ना, बोले थे ना कि महंगाई कम होगी, बोले थे ना खाते में 15 लाख रुपया आएगा, बोले थे ना अच्छा दिन आएगा, आया क्या? मोदी जी के स्टाइल में पूछूं क्या, आया क्या? अब नया जुमला आया है, अब नया जुमला आया है कि हम अग्निपथ लेकर के आए हैं। एगो भाजपा का नेता ईमानदार है, कैलाश विजयवर्गीय को धन्यवाद देना चाहिए। कम से कम उसने इस देश के नौजवानों की शंका दूर कर दी। उन्होंने बता दिया भाजपा की नई योजना है तैयार, भाजपा ऑफिस में सभी नौजवान बनेंगे चौकीदार। यही योजना है ना। लेकिन मैं कहता हूं विजयवर्गीय जी, आपका बेटा बल्ला बहुत बढ़िया चलाता है, अफसर पे बैट चला रहा था, उसको बीजेपी ऑफिस में क्यों नहीं सिक्योरिटी गार्ड बना देते हैं? मंत्री का बेटा बनेगा सेक्रेटरी, मंत्री का बेटा बनेगा बीसीसीआई का सेक्रेटरी, और किसान मजदूर का बेटा बनेगा भाजपा ऑफिस में सिक्योरिटी गार्ड। हाय रे हिपोक्रेसी।
इसी को हिपोक्रेसी कहते हैं ना। और बेईमानी किसको कहते हैं? देश की जनता को लगा कि जब मोदी जी बोल रहे हैं तो सच ही बोलेंगे। मोदी जी की हर बात को मान लिया देश के लोगों ने। मोदी जी ने कहा दीपक जलाओ तो देश ने दीपक जलाया। मोदी जी ने कहा बत्ती बुझाओ तो देश ने बत्ती बुझाया। मोदी जी ने कहा थाली बजाओ तो देश ने थाली बजाया। सब कुछ किया इस देश ने, लेकिन देश अब तक इंतजार कर रहा है कि मोदी जी जो हमको कहे थे उसमें से एक भी चीज पूरा नहीं किए हैं। और ये देश की जो परिस्थिति है, इस परिस्थिति पे मुखर होकर के हमारे नेता बोलते हैं, इस बात का हमको गर्व है कि सरकार के सामने बिना झुके कोई लड़ता है और करके तो उसका नाम राहुल गांधी है। उसको डराना चाहते हैं, उसको डराना चाहते हैं, उसको झुकाना चाहते हैं। अरे आप कहते हैं मोदी जी मैं भी चौकीदार, मोदी जी के समर्थन में लोग कहते हैं मैं भी चौकीदार। ये चौकीदार नहीं है, ये देश के ठेकेदार हैं। और ये देश के ठेकेदार कैसे हैं? क्योंकि इस देश के लोगों का, उनके भविष्य को ये ठेके पे कर देना चाहते हैं। ये जो अग्निपथ योजना है, इसकी मोटी-मोटी बात आप समझ लीजिए। मैं बड़े ध्यान से सारा प्रेस, प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहा हूं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में सरकार जिलेबी की तरह गोल गोल कर रही है हर चीज को, सब कुछ बोल रही है, सब फायदा गिना रही है। हो सकता है कि कोई भाजपा का मंत्री ये भी आकर के कह दे कि अग्निपथ योजना में शामिल होने के बाद आपका बाल नहीं गिरेगा। जिस तरीके से उसके फायदे गिनाए जा रहे हैं, लेकिन असली बात नहीं बताया जा रहा है। एक सिंपल सवाल है, सरकार को इस बात का जवाब देश के नौजवानों को देना चाहिए। क्या सिंपल सवाल है कि जो भर्तियां हो रही थी वो भर्ती होगी कि नहीं होगी? सवाल नंबर एक, सिंपल बात है। पहले आर्मी में हर साल पचहत्तर हजार कम से कम लोग बहाल होते थे, बाद में बीजेपी ने इसको घटा करके पचास हजार कर दिया, और पिछले दो साल में, अब तीसरा साल है, पचास हजार लोगों को भी की भी भर्ती नहीं की गई। बहाना क्या दिया गया? बहाना दिया गया कि कोरोना था इसीलिए भर्ती नहीं किए। हाय मोदी जी, कोरोना था तो चुनाव लड़ लिए, बंगाल में जाकर के दीदी ओ दीदी कर लिए, सब जगह चुनाव हो गया, उत्तर प्रदेश का चुनाव हो गया, बुलडोजर बाबा आ गए, लेकिन आर्मी की भर्ती नहीं हुई। यह बेईमानी है कि नहीं है? रोजगार देने में कोरोना है और चुनाव लड़ने में कोरोना नहीं है।
और अगर आप बैकलॉग को देखेंगे, पचास हजार को अगर मान लें तब भी डेढ़ लाख बहाली होनी चाहिए थी। डेढ़ लाख ये बहाली नहीं कर रहे हैं। डेढ़ लाख बहाली ये करेंगे कि नहीं करेंगे इसको ये नहीं बता रहे हैं। ऊपर से ये एक नया योजना लेकर के आ गए हैं। तो एक ना छोटा सा कहानी हमको याद आ रहा है। बच्चा बहुत जोर जोर से रो रहा था, कहा मम्मी दूध पिला दो, दूध पिला दो। मम्मी उसको उठा करके अलमीरा पे बिठा दी। बच्चा मम्मी को यह नहीं कहता है कि मम्मी दूध पिला दो, बच्चा चिल्ला चिल्ला करके कह रहा है कि मम्मी अलमीरा से नीचे उतार दो, नीचे उतार दो। लोग मांग रहे थे हर साल दो करोड़ नौकरी, इन्होंने हर साल दो करोड़ नौकरी नहीं दी, ऊपर से एक नया योजना लेकर के आ गए हैं। पूरा का पूरा भाजपा के तंत्र को उसमें लगा दिए हैं कि आप बताइए कि अग्निपथ के क्या।
ये वीडियो आपने देखा जिसमें विस्तार से हमने अपने दर्शकों को बताया। और सीधे तौर पर हम बात करें, अगर ऐसे ही आ, रैली जो है कन्हैया कुमार इन मुद्दों को लेकर करते हैं गुजरात में, तो सीधे तौर पर जनता पर असर पड़ता नजर आएगा, क्योंकि जनता इस बार बदलाव चाहती है। जनता इस बार गुजरात में कुछ बड़ा करना चाह रही है, परिवर्तन करना चाह रही है। और कांग्रेस पार्टी की भी कोई खास आ, हम देख रहे हैं कि आ, वहाँ पर आ, कुछ आ, वहाँ पर कुछ अच्छा आ, जो है वो नहीं है पार्टी के लिए, क्योंकि अभी पार्टी उतरी नहीं है। हालांकि विपक्ष में अच्छी पोजीशन में पोजीशन में तो ज़रूर है, तो विपक्ष में जो अच्छी पोजीशन में है इसका फ़ायदा कांग्रेस पार्टी को उठाना चाहिए। अब देखना होगा कि गुजरात में एंट्री होगी कन्हैया कुमार की, सचिन पायलट की, और है होती है तो कितना बड़ा फ़ायदा मिलता है और क्या गुजरात में कांग्रेस पार्टी चुनाव जीत पाएगी। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।